Hello friends, welcome to Satya study group. आज हम लोग करंट अफेयर टेन बाई टेन के एमसीक्यू को देखते हैं। ये करंट अफेयर ten by ten का पार्ट टू वीडियो है। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखते हैं, काकीनाडा डीप वाटर पोर्ट भारत के किस राज्य में स्थित है? तो Kakinada deep water port Bharat के किस राज्य में स्थित है? A Orissa, B Tamil Nadu, C Andhra Pradesh या डी केरल। तो इसका आंसर देख लेते हैं। काकीनाडा डीप वाटर पोर्ट भारत के पूर्वी तट पर स्थित है। यह आंध्र प्रदेश के पूर्वी गोदावरी जिले में स्थित है। रणनीतिक रूप से विशाखापत्तनम और चेन्नई के प्रमुख बंदरगाहों के बीच स्थित है। तो काकीनाडा डीप वाटर पोर्ट कहाँ स्थित है? तो आंध्र प्रदेश। ऑप्शन सी इसका राइट होगा। इसको मैप से देख लेते हैं। यहाँ पे ये आपको आंध्र प्रदेश दिख रहा है। आंध्र प्रदेश में ये काकीनाडा पोर्ट है और ये विशाखापत्तनम और चेन्नई के प्रमुख बंदरगाहों के बीच में है काकीनाडा पोर्ट। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या दो, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन देखते हैं, A Uttar Pradesh, B Rajasthan, C Madhya Pradesh या डी छत्तीसगढ़। तो इसका सही आंसर देखते हैं। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान भोपाल मध्य प्रदेश में स्थित है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा सी मध्य प्रदेश। यह भोपाल की प्रसिद्ध ऊपरी झील के बगल में स्थित है, जिसे बड़ा तालाब के नाम से भी जाना जाता है, जो रामसर साइट है। भोज वेटलैंड की दो झीलों में से एक है। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न संख्या तीन, दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? A Mount McKinley, B Mount Aconcagua, C Mount Kilimanjaro या डी माउंट कोसियस्को। तो इसका सही आंसर देखते हैं। बारह वर्षीय भारतीय छात्र काम्या कार्तिकेयन माउंट एकानकागुआ शिखर पर पहुंचने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की लड़की बन गई है। दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी एकानकागुआ है। तो एकानकागुआ दक्षिण अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी है। हमारा सही आंसर बी होगा। यह अभी करंट न्यूज में है कि यहाँ पे बारह वर्षीय भारतीय छात्रा काम्या कार्तिकेयन माउंट का एकानकागुआ शिखर पर पहुंचने वाली दुनिया की सबसे कम उम्र की लड़की बन गई है, इसीलिए ये न्यूज में है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। प्रश्न संख्या चार, थैपुसम किस राज्य में मनाया जाने वाला त्यौहार है? तो किस राज्य में थैपुसम मनाया जा रहा है? A Assam, B Tamil Nadu, C Tripura या डी महाराष्ट्र।
तो इसका सही आंसर देख लेते हैं। थैपुसम तमिल समुदाय द्वारा मनाया जाने वाला त्यौहार है और यह त्यौहार उस अवसर को याद करता है जब पार्वती ने मुरुगन को वेल या भाला दिया ताकि वह दुष्ट राक्षस सोरापडमन को जीत सके। आमतौर पर माना जाता था थैपुसम मुरुगन के जन्मदिन चिन्हित करता है। तो मुरुगन देवता के लिए थैपुसम त्यौहार मनाया जाता है और तमिल समुदाय के लोग मनाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु में। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या पांच, अल्टरनेरिया ब्रैसिका किस फसल से संबंधित रोग है? ए गेहूं, बी चावल, सी सरसों या डी गन्ना। तो इसका सही आंसर देख लेते हैं। अल्टरनेरिया ब्रैसिका एक, एक पौधा या रोगजनक है जो ब्रोकली, गोभी, तेल बीज जैसी महत्वपूर्ण फसलों सहित अधिकांश ब्रेसिका प्रजातियों का को संक्रमित करने में सक्षम है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सरसों। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छः, मुक्तोश्री I E T two one eight four five क्या है? ए गेहूं का किस्म, बी चावल का किस्म, सी दाल का किस्म या डी गन्ना का किस्म। इसका सही आंसर देखते हैं। पश्चिम बंगाल में शोधकर्ताओं ने चावल की किस्म विकसित की है जिसे मुक्तोश्री I E T two one eight four five कहा जाता है, जो आर्सेनिक के लिए प्रतिरोधी है। तो आर्सेनिक के लिए प्रतिरोधी चावल की एक किस्म विकसित की है मुक्तोश्री। तो ये आंसर हो जाएगा हमारा बी, चावल का किस्म। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या सात, भूजल में आर्सेनिक की उच्चतम सांद्रता वाला राज्य निम्न में से कौन सा है? A Punjab, B Rajasthan, C Delhi या डी पश्चिम बंगाल। तो इसका आंसर देखते हैं। पश्चिम बंगाल भूजल में आर्सेनिक की उच्चतम सांद्रता वाले राज्यों में से है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D Paschim Bengal. Next question को देखते हैं। मिडनाइट जोन किस महासागर में स्थित है? ए हिंद महासागर, बी प्रशांत महासागर, सी अटलांटिक महासागर या डी आर्कटिक महासागर। तो इसका सही आंसर होगा, देखते हैं। वैज्ञानिकों की एक टीम हिंद महासागर की गहराई में मिडनाइट जोन में डुबकी लगाने के लिए तैयारी कर रही है, जहां रोशनी मुश्किल से पहुंचती है, लेकिन जीवन अभी भी पनपता है। तो मिडनाइट जोन किस महासागर में है? तो हिंद महासागर में है। इसका सही आंसर ए हो जाएगा।
नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं, प्रश्न संख्या नौ, H K Firodia memorial award से किसे सम्मानित किया गया है? H K Firodia memorial award से। ऑप्शन देखते हैं, A K Sivan, B Shekhar Mende, C A और बी दोनों, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर देखते हैं। के सिवन भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के चेयरपर्सन और Shekhar Mende director general council of scientific and industrial research CSIR को विज्ञान के विज्ञान में उनके योगदान के लिए H K Firodia memorial award से सम्मानित किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट आज का अंतिम प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या दस, सियारा तूफान, सियारा स्टॉर्म किस क्षेत्र की एक प्रमुख तूफान है? ए उत्तरी यूरोप, बी उत्तरी अमेरिका, सी एशिया या डी ऑस्ट्रेलिया। तो इसका सही आंसर देख लेते हैं। सियारा स्टॉर्म यह उत्तरी यूरोप में एक प्रमुख तूफान है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए उत्तरी यूरोप, जो क्षेत्र में यात्रा और सार्वजनिक कार्यक्रमों को बाधित करता है। जर्मनी जर्मनी में इसे सबाइन के रूप में जाना जाता है। तो सियारा तूफान को जर्मनी में सबाइन कहा जाता है। तो इसी के साथ आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, share करें और मेरे चैनल को subscribe करें। Thank you.